Hello guys, welcome back to my channel. Friends, आज की इस video में बात करूंगी SPMCIL की आई हुई वैकेंसी के बारे में, Security Printing and Minting Corporation of India Limited. Friends, यहाँ पर assistant manager की पोस्ट निकाली गई है। सो यहाँ पर मैं डिटेल से बात करूँगी कि कितनी टोटल पोस्ट है, कौन सी कैटेगरी के लिए एंड क्या एज लिमिट रखी गई है। यहाँ पर assistant manager जो materials के अंदर निकाली गई है, इसमें टोटल सेवन पोस्ट है, जिसमें फाइव जनरल के लिए, वन ओबीसी के लिए एंड वन एससी के लिए। इसमें assistant manager R&D में देखूं तो फोर टोटल फोर वैकेंसी है, जिसमें थ्री जनरल के लिए एंड वन ओबीसी के लिए। Assistant manager HR में देखूं तो थ्री वैकेंसी है, जिसमें अनरिजर्व के लिए है। Assistant manager Legal में देखूं तो टू टोटल टू वैकेंसी है, जिसमें जनरल के लिए वन है एंड एससी के लिए वन है। अगर मैं यहाँ पर एज लिमिट की बात करूँ तो इसमें मैक्सिमम एज लिमिट जो रखी गई है वो थर्टी ईयर्स है। एंड सैलरी की बात करूँ तो चालीस हज़ार से लेकर एक लाख चालीस हज़ार सैलरी रखी गई है। अब मैं यहाँ पर बारी बारी से बात कर लेती हूँ कि कौन सी पोस्ट के लिए क्या क्वालिफिकेशन मांगा हुआ है। इसमें अगर देखूँ assistant manager materials के अंदर जो क्वालिफिकेशन मांगा गया है, इसमें इंजीनियरिंग की डिग्री आपकी होनी चाहिए, mechanical, electrical and electronics printing technology में होना चाहिए। यहाँ पर two years post graduate degree होनी चाहिए, डिप्लोमा होना चाहिए MBA में and materials management, storage management, purchase, operations operations management, supply chain management. अगर मैं यहाँ पर बात करूँ assistant manager research and development में क्या क्वालिफिकेशन मांगा हुआ है, यहाँ पर फर्स्ट क्लास आपके पास B Tech and BE की डिग्री डिग्री होना चाहिए, mechanical, electrical, electronics, chemical, metallurgy and pulp papers में। फ्रेंड्स, यहाँ पर अगर मैं बात करूँ assistant manager HR में क्या क्वालिफिकेशन है, इसमें आपके पास फुल टाइम मास्टर डिग्री होना चाहिए। सो फ्रेंड्स, आप और यहाँ पर एलएलबी की LLB and industry knowledge होना चाहिए। फ्रेंड्स, अगर मैं यहाँ पर बात करूँ assistant manager Legal की, तो इसमें जो क्वालिफिकेशन मांगा गया है, इसमें डिग्री इन लॉ मांगा मांगा हुआ है। सो फ्रेंड, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कौन सी पोस्ट के लिए आप eligible हैं, क्या आपके पास क्वालिफिकेशन है। अब मैं बात कर लेती हूँ इम्पोर्टेंट डेट्स की। जो इसमें इम्पोर्टेंट डेट्स रखी गई है, वो जो जो इसकी स्टेटिंग स्टार्टिंग डेट है वो उन्नीस दस दो हज़ार बीस है एंड जो इसकी क्लोजिंग डेट है वो अठारह ग्यारह दो हज़ार बीस है। फ्रेंड्स, अब मैं यहाँ पर बात कर लेती हूँ कि कितनी एप्लीकेशन फ़ी रखी गई है। जो इसमें एप्लीकेशन फ़ी रखी गई है वो ए, रखी गई है general E W S and O B C के लिए सिक्स हंड्रेड रखी गई है and S C S T P W D category के लिए टू हंड्रेड रखी गई है। फ्रेंड्स, यहाँ पर एक बात और इम्पोर्टेंस कर लेती हूँ, क्या इसमें एज लिमिट की छूट दी गई है? इसमें जो एस सी एस टी के लिए five years and O B C के लिए थ्री इयर्स छूट दी गई है। एंड अगर मैं इसमें बात करूं पी डब्ल्यू डी अनरिजर्व्ड के लिए तो ten years and P W D S C S T के लिए fifteen years, P W D O B C के लिए थर्टीन ईयर्स। फ्रेंड्स, अब मैं यहाँ पर बात कर लेती हूँ सिलेक्शन प्रोसेसर की। जो इसमें सिलेक्शन प्रोड्यूसर रहेगा आपका, तो इसमें ट्वेंटी फाइव परसेंट का इंटरव्यू रहेगा एंड सेवेंटी फाइव परसेंट का ऑनलाइन टेस्ट आपका रहेगा। फ्रेंड्स, यहाँ पर अब बात कर लेती हूँ exam pattern की, कि कौन से सब्जेक्ट के कितने क्वेश्चन रहेंगे और कितने मार्क्स के रहेंगे। यहाँ पर प्रोफेशनल नॉलेज के सिक्सटी क्वेश्चन रहेंगे, जिसमें मैक्सिमम मार्क्स नाइन्टी रहेगा। जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन रहेंगे टोटल फिफ्टीन और मैक्सिमम मार्क्स फिफ्टी रहेगा। इंग्लिश लैंग्वेज में जो क्वेश्चन रहेंगे वो फिफ्टीन रहेंगे एंड मैक्सिमम मार्क्स फिफ्टीन रहेगा। लॉजिकल रीजनिंग में देखूँ तो इसमें जो क्वेश्चन रहेंगे fifteen and maximum marks fifteen रखा गया है। एंड क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में देखूँ तो क्वेश्चन फिफ्टीन रहेंगे एंड मैक्सिमम मार्क्स फिफ्टीन रखा गया है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं जो आपके टोटल क्वेश्चन रहेंगे वह वो वन हंड्रेड ट्वेंटी होने वाले हैं एंड जो आपका मैक्सिमम मार्क्स होगा वो एक सौ पचास होगा। अगर मैं इसमें टाइमिंग की बात करूँ तो वन हंड्रेड ट्वेंटी आपकी टाइमिंग रहेगी। सो फ्रेंड, अब बात आती है फॉर्म अप्लाई करने की, तो आपको फॉर्म कैसे अप्लाई करना है ये video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दिया गया है। सो आप वहां पर जाकर ए, देख सकते हैं कि फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है। फ्रेंड्स, video अच्छी लगी हो तो कमेंट ज़रूर करिएगा, लाइक, सब्सक्राइब एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा, इससे उनको भी हेल्प मिलेगी एंड हमें भी थोड़ी बहुत हेल्प मिल जाएगी। आज के लिए बस इतना ही, मिलती हूँ नेक्स्ट video में। Thank you.